जो mental math question bank class 9th का नेक्स्ट पार्ट कर लेते हैं। मैं हूं हरी सर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल chalo kadam badhaye। जो बच्चे हिंदी मीडियम में पढ़ते हैं उनके लिए अलग से चैनल है जिसका नाम है mathswithharisir। आप चाहे तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं mathswithharisir के नाम से, वो भी मेरा चैनल, वो स्पेशल हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए। आइए करना शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 31। तो यहाँ पर बच्चों मैंने पहले से लिख के रखा हुआ है। अब क्वेश्चन नंबर 31 क्या कहता है इसको भी हम जरा माइंड में करने की कोशिश करेंगे। देखिए एल पैरेलल एम, ये दोनों पैरेलल लाइन है। A B equal D C, ये, ये साइड ए बी इक्वल है डी सी के, ये भी इक्वल आ रही है। Find A C plus B D, A C plus B D find out करना, यानी ए सी और ये बी डी, ठीक है। सबसे पहले ओ बी, ओ बी जो है ये 3.5 सेंटीमीटर है, ओ सी ये है, ये भी 3.5 सेंटीमीटर है, और ए बी, ए बी ये वाली साइड, ये वाली साइड है बच्चों 6 सेंटीमीटर, ठीक है, इस तरीके से 6 सेंटीमीटर है। एक बार मैं जरा देख लेता हूं mental maths में क्या ये सभी मेजरमेंट सही है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 31, जी हाँ, यहां पर सॉरी ये रहा ए बी, ए बी है 6 सेंटीमीटर और ओ डी और ओ सी ये गिवन है, ठीक है ना। आइए करना शुरू करते हैं। तो बच्चों अब यहां पर एक चीज देखने वाली ये है कि ए बी की तो वैसे हमें कोई जरूरत नहीं है कि ए बी हमें फाइंड आउट करनी है या नहीं, जो भी है। तो मेरे को लगता है बच्चों यहां पर ये जो ए सी प्लस बी डी दिया हुआ है ये इनका सम हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर ए ओ बी और triangle C O D, A O B और सी ओ डी को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है आपको। कॉन्ग्रुएंट प्रूव होने के बाद ये सभी कोरस्पॉन्डिंग पार्ट हैं, हो कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो जाएगा तो बी ओ बी या बी ओ आप ले सकते हैं, बी ओ इक्वल होगा डी ओ के, यानी ये भी 3.5 सेंटीमीटर आएगा, और सी ओ इक्वल होगा ओ ए ओ के, ये भी 3.5 सेंटीमीटर आएगा। तो यहां पर 3.5 सेंटीमीटर प्लस 3.5 सेंटीमीटर 7 और 7 ये हो जाएगा, ठीक है ना, 7 और 7 ये हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा बच्चों 14। तो इसका आंसर क्या होगा, 14 सेंटीमीटर होगा। आइए करना शुरू करते हैं। अब कॉन्ग्रुएंट कैसे होगा, देखो इन ट्रायंगल, कई बच्चों को लग रहा होगा कि कॉन्ग्रुएंट प्रूव कैसे करें। Triangle A O B and triangle C O D, C O D. अब देखो, अब यहां पर बच्चों ये गिवन है कि एल पैरेलल है एम के, दिया हुआ ना, या आप बोल सकते ए बी पैरेलल है सी डी के। यहां पर मैं लिख देता हूं ए बी parallel C D, और ये दोनों पैरेलल लाइन हो गई, ये एक ट्रांसवर्सल लाइन हो गई, तो ये एंगल और ये एंगल, यानी इसका वन नाम दे देते हैं, इसको टू नाम दे देते हैं, ये इक्वल होगा अल्टरनेट एंगल। इसी प्रकार यानी ये दोनों पैरेलल है, तब फिर ये एसी एक ट्रांसवर्सल लाइन होगी, तो ये एंगल और ये एंगल, इसका नाम दे देते हैं थ्री और इसका नाम दे देते हैं फोर, ये दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है। और ए बी इक्वल है सी डी के, ये तो गिवन है, तो कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए। कॉन्ग्रुएंट प्रूव होने के बाद बी ओ इक्वल होगा डी ओ के और सी ओ इक्वल होगा ए ओ के सी पी सी टी के द्वारा, ठीक है। आइए करते हैं। एंड यहां पर लिखते हैं A C is a transversal line, ये देखो, ठीक है। तो ये ट्रांसवर्सल लाइन होगी, तो एंगल वन कौन सी लिए हमने, एसी लिए ना, ये एसी, तो ठीक है, कोई बात नहीं। एंगल थ्री इक्वल है, यहाँ पर एंगल थ्री इक्वल होगा एंगल फोर के, अल्टरनेट एंगल, अल्टरनेट एंगल इक्वल होते हैं। सिमिलरली ये दोनों पैरेलल लाइन है, बीडी क्या होगी, एक ट्रांसवर्सल लाइन होगी, जैसे मैंने यहां पर लिखा है, ठीक है। तो एंगल वन इक्वल होगा एंगल टू के, यहां पर लिख देते हैं, ये भी अल्टरनेट एंगल इक्वल होंगे। और A B equal C D, ये गिवन है बच्चों, ठीक है। तो कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने के लिए थ्री कंडीशन चाहिए, वो हो चुकी है। तो triangle A O B congruent triangle C O D, condition angle side angle criteria लगाइए। तो अब यहां पर बी ओ इक्वल है डी ओ के और ये इक्वल है 3.5 सेंटीमीटर के। इसी प्रकार यहां पर सी ओ इक्वल होगा ए ओ के, ये भी है 3.5 सेंटीमीटर के, ठीक है ना। अब हमें जो फाइंड आउट करना है वो लिखा हुआ है A C plus B D, A C plus B D यानी 3.5 और 3.5 कितना होता है, 7 होता है। तो आप सेवन प्लस सेवन यानी इक्वल 14 सेंटीमीटर, ये आपका आंसर आ जाएगा। आइए करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बिल्कुल इजी है। यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट पहले ही गिवन है, D B C, D D B C ये वाला ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है E A F, E A F, ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है, लिख लेता हूं मैं। Triangle D B C congruent triangle E A F, ठीक है, और यहाँ पर ए बी फोर सेंटीमीटर, तो एफ सी फाइंड आउट करनी है। एफ सी भी कितनी होगी, फोर सेंटीमीटर होगी। कैसे होगी, अब देखिए ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं, तो इसका मतलब डी बी सी यानी बी सी इक्वल होगा ए एफ के, भाई ये कोरस्पॉन्डिंग पार्ट होगा ना डी बी सी का, तो बी सी इसका तो ये पार्ट, और यहां पर ई ए एफ का ए एफ ये पार्ट इक्वल होगा सी पी सी टी के द्वारा, ठीक है, ये होगा। अगर बी सी में से हम एक ही मेजरमेंट क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं, ठीक है, एक ही मेजरमेंट क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं, बी सॉरी बी सी में से, बी सी में से अगर हम बी एफ माइनस कर दे और इसी प्रकार ए एफ में से बी एफ माइनस कर दे, भाई एक ही मेजरमेंट माइनस की ना हमने, तो इसका मतलब यहां पर ए बी, इधर एफ सी बच जाएगा, इधर क्या बचा, एफ सी बचा, और इधर क्या बचा, अगर ए एफ में से बी एफ माइनस कर दे तो ए बी बच गया। और आप जानते हैं ए बी की लेंथ कितनी है, ए बी की लेंथ तो फोर सेंटीमीटर है, तो A B equal R F C के, तो एफ सी की भी लेंथ कितनी होगी, फोर सेंटीमीटर होगी। हो गया क्वेश्चन। आइए करते हैं नेक्स्ट। अब यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, थोड़ा सा कैस किस तरीके से दिया हुआ है, करना शुरू करते हैं। ABC and triangle DEF are equilateral triangle. Equilateral triangle, equilateral triangle का ईच एंगल 60 डिग्री का होता है, ये याद रखना है। यानी ये 60 का, ये 60 का, ये 60 का, ये, ये और ये, ठीक है भाई। ए बी सी एक तो ये हो गया, एक यहाँ पर ये हो गया E D F, F D E, एक तो ट्रायंगल हो गया, नीचे इसका मुंह नीचे को है, इसका ऊपर को है, दोनों इक्विलेटरल ट्रायंगल है। अब हमें जो फाइंड आउट करना है वो करना है कि एंगल ए का थ्री टाइम्स, यानी कि एंगल ए, ए तो भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल तो सिक्सटी सिक्सटी डिग्री के होंगे ना ये तो, तो यहां पर सिक्सटी डिग्री लिख देता हूं मैं, एंगल ए है ना, तो एक कितना है सिक्सटी डिग्री का, तो इसका थ्री टाइम्स माइनस एंगल टू, और यहां पर ई, ई क्या है, ये भी सिक्सटी डिग्री का है, तो इसको भी सिक्सटी डिग्री लिख लेते हैं। तो क्योंकि ये मल्टीप्लाई की फॉर्म में है तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सिक्स थ्री जा एटीन, यहाँ पर वन हंड्रेड एट्टी आ जाएगा और यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी आ जाएगा, दोनों को माइनस किया सिक्सटी डिग्री आ गया, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में क्या करना है, A B equal D B, ये दिया हुआ भी A B equal D B यहां पर, और एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है भाई। ये कैसे फाइंड आउट होगी, अगर हम ए बी डी ये ले लें, ये ट्रायंगल ले लें और फिर देखिए बी डी सी ये एक एक्सटीरियर एंगल बन रहा है और एक्सटीरियर एंगल अपने इंटीरियर अपोजिट एंगल के सम के इक्वल होता है, यानी एंगल ए की वैल्यू अगर हमें मालूम हो गई तो एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। और ए की वैल्यू कैसे मालूम करनी है, कैसे फाइंड आउट करनी है, क्योंकि यहाँ पर ये देखो मैं लिख लेता हूं एक बार, in triangle A B D, A B D इस ट्रायंगल में सा-, साफ साफ लिखा है कि ए बी इक्वल है डी बी के। अगर ये दोनों साइड इक्वल है तो इसके अपोजिट एंगल भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, यानी एंगल ए इक्वल होगा डी, इसको नाम लेंगे पूरा B D A, angle B D A, यानी इसको बीच में रखना है, ए डी बी भी बोल सकते हैं। तो ये दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। हम इसको लेट कर लेते हैं, एक्स के इक्वल मान लेते हैं, या इसको एम के इक्वल मान लो, क्योंकि एक्स तो लिखा हुआ है, कंफ्यूज ना हो जाए बाद में। अब दोनों एंगल इक्वल हैं ये बच्चों, तो यानी कि हमें मालूम है ये मान लो एम डिग्री का, ये एम डिग्री का, तो दो एम डिग्री हो गए ना ये। तो अगर 180 में से 180 में से हम ये माइनस कर दें तो हमारी एम की वैल्यू निकल आएगी। तो 10 में से 8 माइनस करेंगे 2, 7 में से 4 माइनस किया 3, और यहां पे रह गया 1। अब 2 इधर मल्टीप्लाई की फॉर्म में, इधर आकर ये डिवाइड की फॉर्म में आ जाएगा इस तरीके से। 2 से डिवाइड किया, 2 6 जा 12, 2 6 जा 12, 66 आ गया ये। तो एम कितने का आ गया, 66 का आ गया। अब बच्चों यहां पर हमें फाइंड आउट करना है एक्स, क्योंकि ये एक्सटीरियर एंगल है। मैंने अभी आपको बताया कि ट्रायंगल ए बी डी में बी डी सी एक एक्सटीरियर एंगल है ये, और एक्सटीरियर एंगल अपने इंटीरियर अपोजिट एंगल के सम के इक्वल होता है। तो यहां पर एक्स की वैल्यू किसके इक्वल आएगी, एंगल ए के, और यहां पर ए बी डी के, ए बी डी के इक्वल आएगी। तो आइए कर लेते हैं। तो ए की वैल्यू आई है 66 और प्लस यहाँ पर ए बी डी है 48 डिग्री, और दोनों को प्लस किया तो आगे बच्चों 8 और 6 होता 14, 6 और 4 10 और 1 11, 114 डिग्री का आ गया बच्चों। ये आपका आंसर निकल गया। आइए करते हैं इस वीडियो का लास्ट पार्ट। अब लास्ट पार्ट करते हैं। यहां पर गिवन है D E C, D E C ये 90 डिग्री का, तो ये भी 90 का होगा। Find x, x find out करना है, कैसे करें? <clears throat> देखो यहां पर ये ट्रायंगल ले लो आप, ए बी डी, ये एक ट्रायंगल ले लो, ये ट्रायंगल हो गई, और ये ट्रायंगल में ये वाला यानी ये पूरा एंगल, ये एक्सटीरियर एंगल हो गया ए डी सी, और एक्सटीरियर एंगल जो इक्वल होता है अपने इंटीरियर अपोजिट एंगल सम के इक्वल होता है, द सम, ठीक है ना, यानी एंगल ए और यहां पर बी, इन दोनों के सम के इक्वल होगा ये।
अगर इसमें से फिर हम EDC यानी इस पूरे में से, पूरे एंगल में से ADC में से EDC माइनस कर दें तो x की वैल्यू बच जाएगी। और EDC कैसे आएगा, ये भैया 90 का, ये 35 का, 180 में से दोनों को माइनस कर दो तो थर्ड एंगल बच जाएगा। ठीक है, इस तरीके से एंगल x को हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो सबसे पहले आप EDC फाइंड आउट कर लो, एंगल EDC। तो EDC फाइंड आउट करने के लिए आपको 180 डिग्री में से माइनस करना होगा। क्या ये, ये 90 का साइन है दिया हुआ है, 90 डिग्री प्लस 35 डिग्री, 180 डिग्री माइनस यहां पर आ गया 125 डिग्री, यहां पर 10 में से 5 माइनस किया 5, यहां पे रहेगा 7 में से 2 माइनस किया 5 और ये वन, 155 का आ गया। EDC कितने का आ गया, 155 का आ गया। ठीक है ना, यहां पर ये 155, सॉरी ओनली 55 का आ गया, 1 में से 1 माइनस किया तो 55 का आ गया, 155 का नहीं। ठीक है, 1 में से 1 माइनस हो गया। अब क्या करना है, अब ये करना है कि इसमें से ये पूरा कितने डिग्री का हो गया ये भी हम निकाल लेते हैं, यानी एंगल एडीसी की मेजरमेंट निकाल लेते हैं। एडीसी, एडीसी क्या होगा, एंगल, इसका पूरा नाम ले लेते हैं BAD, BAD plus angle B। भाई ये एक्सटीरियर एंगल है और एक्सटीरियर एंगल अपने इंटीरियर अपोजिट एंगल के सम के इक्वल होता है। तो यहां पर BAD 48 डिग्री और ये 52 डिग्री और दोनों को ऐड किया तो आ गया 100 डिग्री आ गया। ADC कितना आ गया, 100 डिग्री आ गया। अब हमें x की वैल्यू निकालनी है। x की वैल्यू कैसे आएगी, अगर हम एंगल ADC में से माइनस कर दे एंगल EDC तो x की वैल्यू आ जाएगी। तो ADC कितना है 100 डिग्री, EDC कितना आया 55 डिग्री, तो माइनस किया तो कितना आ गया 45 डिग्री आ गया। ये आपका आंसर आ गया। तो बच्चों इस तरीके से ये पार्ट आपका कंप्लीट हो गया है। आपको ये पार्ट कैसा लगा मुझे जरूर बताएं, इसमें से देखकर दूसरों को जरूर सिखाएं। Thank you.